अलो फ्रेंड्स तो आज हम आपके ये EBCL सब्जेक्ट का जो की इंपोर्टेंट एक्ट है Special Economic Zones Act 2005 ये कवर करके चलेंगे ठीक है तो इसमें बेसिकली आज हम जो डिसकस करने जा रहे हैं जितना भी possible हो पाएगा तो हम आज उसको consider कर लेंगे नहीं तो उसको second part में कर लेंगे तो सबसे पहला है कि मतलब objectives क्या है इसके what is says special economic zone होता क्या है ठीक है न developer कौन है क्या approval letter of approval क्या होता है कौन developer है IFSC concept क्या आता है इसके अंदर ठीक है न तो यह सब चीज़े आज इसके अंदर consider करके चलेंगे तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ SEZ special economic zone मतलब यह designated area कर देते हैं हम ठीक है जिसके through क्या होता है इस area से export करा जाता है dedicated export के लिए यह एक area हमने design कर दे जाता है और इसको हम क्या बोलते है एक तरीके से growth enclave ठीक है न क्योंकि export होगा तो growth होगी ठीक है न और यह हमारी manufacturing sector को बढ़ाएगा और जब manufacturing sector बढ़ाता है तो हमारे को जो क्या होता है employment opportunities भी increase होती है तो basically the purpose हमारा जो sales का रहता है वो यह है कि यह manufacturing को boost करता है increase करता है exports और generate करता है employment ठीक है न जब हम export करते हैं आपने I think अगर GST में भी एकर subject में पढ़ा होगा तो मैं वो provision इसके अंदर सब आपसे discuss ना करके basic हमारा जो law point of view से है वो हम discuss करके चलेंगे तो friends अगर definition की अगर हम बात करें तो उसमें जैसे developer कौन होता है developer वो होता है जिसको state government से letter of approval मिल जाता है ठीक है न अब जब मैंने आपको exports के बारे में बता है import मतलब यह DTA से अगर कुछ माल खरीता है goods and services तो उसको हम monitor वगरा करेंगे वो अभी हम आगे देखेंगे कि क्या क्या चीज़े हम monitor करते हैं जब वो यह goods manufacture करता है या फिस service प्रोवाइड करता है ठीक है तो इसी तरह कैसे IFSC क्या है IFSC कैसा center आपने पढ़ा भी होगा IFSC company के बारे में company law वगरा में ठीक है न which is approved by the central government जिसको अप्रूव कर देती है उसको हम IFSC center बोल देते है manufacture क्या है ठीक है person के बारे में भी जानेंगे क्योंकि person एक तरीक से unit setup करता है after taking the approvals ठीक है तो देखी special economic zone की अगर यह definitions में आपको simple way में बता दूँगा तो आप अगर इसको code करेंगे तो यह अच्छा impression पड़ता है क्या है special economic zone specifically delineated designated का मतलब आप इसे बोल सकते है designated या फिर आप इसे कह सकते है authorized ठीक है न तो क्या कहता है special economic zone is a specifically delineated designated duty free enclave enclave मतलब होता एक तरिके से एक तरिके से चारो तरफ से एक तरिके से बंद है वो हमने इसको area designate कर दिया and shall be deemed to be the foreign territory अब उसको हम क्या कर लेंगे मान लेंगे कि यह foreign territory है विदेश की जगा है for the purpose of trade operations and duties and tariffs ठीक है तो जो मैंने आप पुछी स्टी के example अगरा दिया आप उसको यहाँ पर court कर सकते हैं ओके और DTA basically जो domestic territory area होता है उसको बोलते हैं DTA domestic tariff area बाके भी वो आगे आएगा तो हम उससे आप पर discuss करी लेंगे उसके बाद हम बात करते हैं friends establishments के बारे में इसका तो establishment क्या कहता है कि कौन establish कर सकता है तो क्या कोई person establish कर सकता है इसको yes friends कोई भी person state government और central government यह establish कर सकती है ठीक है तो person को करना होगा तो वो state government को अपना proposal भेजता है ठीक है न और वो जो state government होती है एक एक तरीके से board बना रखा है board of approval जिसको आगे define कर रखा है वो पढ़ेंगे हम board of approval को approval के लिए भेज देता है अगर वो approve कर देता है तो उसको हम कह स सकते हैं कि हाँ अब आप establish कर सकते हो इसी तरीके से state government को state government directly भेज देती है ठीक है न उसको तो फिर एक ऐसा है नहीं वो तो direct board of approval को भेज देता है और उसी तरीके से जो central government होता है वो set up कर सकता है and notify कर सकता है किसी को भी special economic zone को उसको बिना refer करे कहां पर board of approval को भी भेजने की जरूरत नहीं है तो बस यह एक तरीके से मैंने आपको simple way में बता दिया अब जब आप इसको पढ़ेंगे तो आपको एक understanding आ जाएगी उसके बाद हम पढ़ ले थे हैं board of approval के बारे में भी हमारे को पढ़ना होगा ठीक है ना exemptions वगरा तो हैं ही जो मैंने आपको बताया था की all goods and services को जो हम export करेंगे हां बट अगर और वहां से जो अगर हम कोई domestic territory से goods लेते हैं service तो उसको हम import की category में भी शामिल करेंगे ठीक है ना तो अब हम जो हमने कहा था board of approval को बेसे जेंगे तो board of approval क्या होता है basically board of approval एक notify करता है central government के द्वारा ठीक है ना notification by the central government और जो की approval board of approval within 15 days of the commencement of the act बन जाता चाहिए तो जैसे यह act आया उसके 2005 में तो 15 days के अंदर इसका setup हो गया होगा अब उसमें members होंगे persons होंगे ठीक है ना उसका chairman होगा यह person होगा वो सब चीज़े consider करेंगी अब जो इसका important part आता है friends examination point of view से कि what are the duties, powers and functions of the board of approval जब आपने देखा कि हमने इसक कर सकता है अप्रूव कर सकता है उसको modify कर सकता है इस तरह की powers आनी चाहिए एक तरीके से फिर जब approval हो जाएगा तो क्या उसके बाद यह monitor वगरा कर सकता है तो वही चीज़ हम इसको आगे consider करेंगे देखेंगे तो सबसे पहला क्या है friends granting of approval ठीक है ना for the establishment of the special economic zone granting of approval of the authorized operations authorized operations का basically क्या मतलब हो गया एक तरह किसा आप इसको ले सकते है business activities ठीक है ना authorized होनी चाहिए मतलब यह नहीं कि आपको हमने अप्रूवल ले दिया तो आप illegal unauthorized operations भी शुरू कर देंगे सिर्फ authorized operations की बात चल रही है ठीक है और granting of approval to the developers developers ठीक है ना developers को भी यह approval दे सकता है approval और rejecting proposal providing the infrastructure facilities अब infrastructure facilities में friends क्या आता है जैसे कि बजली का connection वगरा हो गया road अंदर बनानी है आपको water वगरा किस facilities वगरा लेनी है तो वो सब इस चीज़ में हम consider कर ले थे हैं ठीक है और grant करना license to the industrial undertaking अगर industrial undertaking को license चाहिए तो वो भी यह provide करता है ठीक है न suspension मतलब अगर आप उसकी directions वगरा को नहीं मान रहे तो वो आपका license को suspend भी कर सकता है ठीक है ना disposing appeals वगरा सुनने का उसका अधिकार है और बाकी perform the directions तो एक तरीके से अब आप समझ रहे होंगे कि board of approval का मुख्य मुख्य काम क्या रहता है उसी तरीके से अब जिससे suspension की बात क करी तो suspension का क्या provision है हमारे पास तो क्या board of approval तो हम कहते हैं कि यह suspend कर सकता है पर कितने साल के लिए maximum for the year एक साल के लिए ठीक है तो क्या reasonable opportunity of being hurt देना पड़ेगा या नहीं वो सब चीज हम इसमें देखेंगे कहता है कि अगर developer जैसे आप मैं आप से बात करूं कि developer ने इसको developer को board of approval एक तरीके से उसने approval letter of approval दे दिया अब वो एक तरीके से लगातार persistently default कर रहा है उसकी compliance करने में directions वगरा को तो क्या वो उसका suspend कर देगा कि आपको तो जब बात ही नहीं माननी तो फिर क्या फायता है चीक है ना कुछ अब जैसे letter of approval दिया है उसमे terms and conditions भी mentioned थी अब terms and conditions को अपने compliance नहीं किया तो इसका क्या मतलब हुआ कि आप जब terms and conditions को compliance नहीं करेंगे तो हम आपका क्या करेंगे license जो हमने एक तरीके से दिया है वो आपको suspend कर देंगे ठीक है और एक another reasons हो सकता है कि financial position जो है एक तरीके से developer की वो मतलब अब इतनी मतलब शुरू में तो friends ऐसा होत कर पा रहा ना salary दे पा रहा तो इस तरीके से है तो फिर वो हम क्या करते हैं उससे suspend करते हैं देखो इसमें point है भी the financial position of the wg says that he is unable to fully and efficiently discharge his duties चीक है अच्छा अब क्या मतलब बस board of approval को मन में आया reject कर देगा क्या ऐसा कर सकता है नहीं friends आपको एक term पढ़ा होगा आपने reasonable opportunity of being heard ठीक है वो देना पड़ेगा और कब तक के लिए देना पड़ेगा कम से कम आपको जो suspend करोगे आप to the developer कम से कम तीन महीने पहले आपको उसका notice देना पड़ेगा और reason आपको बताएंगे कि भाई मैं आपका license क्यों suspend ना कर दूँ इसके बारे में आप मुझे जान करी देए फिर वो developer अपना reply वगरा देगा then correspondingly work होगा ठीक है उसी से तरह से एक यहां पर term आती है फ्रेंट development commissioner कमिशनर कौन होता है यह central government एक तरीके से appoint करती है अब यह tool for the one या फिर एक से जादा seize के लिए भी appoint कर सकती है जो की help करता है एक तरीके से monitor करने में special economic zones को ठीक है तो क्या इसका भी कुछ काम होता है यहां फ्रेंट्स बिल्कुल इसके भी कुछ functions दे रहे हैं development करना ठीक है ना उसकी performance को monitor करना अब जिस functions के लिए उसने अप्रूबल लिया था वो वही कर रहा है कोई other function अगर सेंट्रल करने ने बोला कि यह चेक करना inspection कर रही है वो सब करना ठीक है न तो वो सब चीज़े यह यहां पर carry out करेगा तो आपको difference पता होना चाहिए दोनों authority क के बारे में कि board of approval अलग है and development commissioner अलग है हमारी उसके बाद आ जाता है फ्रेंट से कि approval committee अप्रूबल कमिटी को भी central government ही जो है एक तरीके से notify करती है ठीक है ना for special economic zone अब इसकी क्या-क्या powers आ जाती है या functions आ जाते हैं वह हम discuss कर लेते हैं क्योंकि आप से किसी के भी friends पूछ सक कि आप किस से माल खरीद रहे है procurement कर रहे है import करना ठीक है ना domestic tariff area जो मैंने आपको बताया था DTA से short frame भी बोला जाता है ठीक है ना कि वही आपको जो हमने operations के लिए जैसे कि आप शट बना रहे हो तो आपको कपड़ा ही import कर रहे हो आप कुछ और चीज़ import ना कर रहे हो हमार proposal को approve करना modify करना या reject करने का उसका दिकार रहता है ठीक है ना अगर भाई देखिए friends FDI वगरा की requirement होती है ठीक है ना funds की requirement तो कहीं ना कहीं तो फिर विदेश से भी आप वो ले रहे हो तो allow करना receipt उसको हम allow करते हैं आपके लिए other functions करना compliance of conditions monitor करना तो basically अगर आप आप इसको पढ़ेंगे तो आपको clarity आजाएगी कि इसमें हम क्या हैं बाकी setting up of unit वगरा है उसमें तो मतलब ऐसा कुछ मतलब major difficulty आपको इसको पढ़ने में आएगी नी ठीक है ना कि बाई कैसे setup करनी है कोई भी person person होगा वो proposal देगा पहले तो एक तरीके से ठीक है ना कि बाई development commission को approval committee को वो जाएगा उसके बाद approval committee approve करेगी तो इस तरकी की friends में बाते आब आगे वो करे लिखी हुई है वो अगर आप पढ़ेंगे तो वो आपको clear हो जाएगा तो छोटा सा act है friends पर major major points जो थे वो मैंने आपके cover कर दी है ठीक है ना development commissioner की powers हो गई approval committee की हो गई ठीक है ना और developer कौ कौन होता है IFSC क्या है वो सब चीज़े एक तरह किसे important है तो आप एक बार exam point of review वो पढ़ लेंगे तो I think आपको clarity आजेगी और exam में अच्छे से आप उसको कर सकते हैं ठीक है तो friends चलिए मिलते हैं next lecture में okay thank you and god bless you all